यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है 82 दिन आपकी होट लाइन October 1962 में United States के President Kennedy और Soviet Union के Premier Krusev के बीच क्यूबा में Missile का उत्पादन करने से सम्मधित बातचीत में समझाता नहीं हो रहा था Cuban Missile आपदा ने लगभग विश्विध तीन ला दिया था लेकिन इसे रोक दिया गया क्योंकि बातचीत स्थापित हो चुकी थी यहां निर्णे लिया गया कि एक लाल टेलेफोन United States के President की मेज पर और दूसरा Soviet Russia के Premier की मेज पर रखा जाए बातचीत की उस कड़ी को Hotline कहा जाता था यदि कभी गलत फैमी का खतरा होता था तो वे सिर्फ फोन उठा कर बातचीत कर लेते थे बातचीत हर संभव में महतपून है बातचीत को बढ़ाने और विकसित करने के लिए समय निकालना एक महतपून बात है इशू ने आपको परमेश्वर से बातचीत करने के लिए एक Hotline दिया है लेकिन यह केवल आपातकाल में इस्तेमाल करने के लिए नहीं है वे इसे हर समय इस्तेमाल करने के लिए कहते हैं भजन सहीता 37 का 1 से 9 तक परमेश्वर के सामने अपने हरदय को खोल दीजिए आपकी इच्छाएं कैसे पूरी हो सकती हैं भजन सहीता के लेखक कहते हैं परमेश्वर में आनन मनाओ और वह आपके हरदय की इच्छाओं को पूरा करेंगे जिन चीजों की आप इच्छा करते हैं उनके पीछे जाने के बजाए यदि आप परमेश्वर में आनन मनाएंगे तो वहाँ आपके हृदय की इच्छाओं को पूरा करेंगे यह बहैतर होगा कि आप परमेश्वर को वहाँ चीजें देने दें इनके बजाए कि खुद चीजों को पाने की कोशिश करते रहें वह वायदा करते हैं नमबर एक आपके डर के बीच में विश्वास हो सकता है कि ऐसी बहुत सी चीजें हो रही हो जो आपको डराती हो और भैभीत करती हो लेकिन भजन सहिता के लेखक तीन बार दोहराते हैं घबराओ मत ना ही जलन रखो इसके बजाए परमेश्वर के पास आओ उनके पास अपने डर को ले आओ और परमेश्वर में भरोसा करो विश्वास भरोसा है यह डर और भै के विपरीत है अपने मार्ग की चिंता यहवा पर छोड़ दो यह मार्ग दर्शन की पुंजी है निर्णय को परमेश्वर के पास लाओ उन्हें कार्य करने के लिए कहो और उन पर भरोसा करो कई बार मैंने अपने जीवन में इस वचन का इस्तेमाल किया है दूसरों के साथ प्रार्थना करने में मैंने इसका इस्तेमाल किया है जो निर्णय लेने में हम संघर्ष कर रहे हैं विशेश रूप से उनकी नौकरी या विवाह के लिए लड़का लड़की के लिए यहाँ एक सरल तीन भाग की प्रक्रिया है पहला प्रार्थना में निर्णय को परमेश्वर को सौप देना उनसे मांगते हुए कि वह आप के लिए सही दर्वाजे को खोल दें और गलत को बंद कर दें दूसरा इसके बाद भरोसा करें कि वह उनके नियंत्रण में है तीसरा विश्वास में देखें कि वह कार्य करता है जैसे ही आप अपने रस्ते में आगे बढ़ते हैं यहाँ आशा करते हुए कि परमेश्वर कार्य करेंगे परमेश्वर के लिए अपने हॉट लाइन का इस्तिमाल कीजिए परमेश्वर के सामने शांत होने के लिए समय निकालिए और धीरज के साथ उनका इंतजार कीजिए यह स्रोत है जो आपके सत्यनिष्ट प्रतिफल को चमकाता है चिंता और क्रोध न करने और शांती और आशा को पाने का यही तरीका है परमेश्वर मुझे डर, इर्शा और गुस्से से दूर रखिये जैसे ही मैं आपमें भरोसा करता हूँ आज मैं अपने रास्तों को आपको सौपना चाहता हूँ मैं आपके सामने स्थिर रहूँगा, मैं आपमें आनन्द मनाऊंगा नयानियम, लुका 4 का 38 से 5 के 16 तक परमेश्वर के वचन को सुने परमेश्वर से आपके हाटलाइन में दो तरफा बाचीत शामिल है यह प्रार्थना में उनसे कहना और उनके वचनों को सुनना है यह इशू की सेवकाई का रहस्य था इशू से अधिक शक्तिशाली सेवकाई किसी की नहीं हुई उनके समय में इशू से अधिक प्रसिध और उर्जा किसी के पास नहीं थी हर किसी को उनकी सहायता चाहिए थी शिमोन की सास को चंगा करने के लिए जब उन्होंने उनकी सहायता मांगी तब उन्होंने उसे चंगा किया जिस किसी को उनके पास लाया गया उन्होंने उन पर हात रखे और उन्हें चंगा किया वह निरंतर सुसमाचार का प्रचार करते रहे उन्होंने कोडियों को शुद्ध किया भीड बढ़ गई बहुत से लोग उनकी बातें सुनने और उनकी बिमारियों से चंगे होने के लिए आते थे वह ऐसा कैसे कर सके उनका रहसी क्या था उनकी सामर्थ का श्रोथ क्या था जब दिन हुआ तब इशू एक सुनसान जगह में चले गए चार का बैयालिस अकसर इशू सुनसान जगह में जाकर प्रार्थना करते थे पाच का सोला जब तक आप परमेश्वर के साथ अपने हाटलाइन के द्वारा आवेशित नहीं होते हैं तब तक आप परमेश्वर के राजमें जीवन की मागों को नहीं संभाल पाएंगे परमेश्वर के वचन को बहतर सुनने के लिए भीड इशु को दबा रही थी नाव का इस्तेमाल करते हुए इशु ने भीड को सिखाया इशु के द्वारा परमेश्वर के वचन को सुनने से पत्रस का जीवन बदल गया पत्रस ने ना केवल एक बड़ी मातरा में मचलियों को पकड़ा उसने एक बड़ा दर्शन भी पकड़ लिया कि परमेश्वर उसके जीवन के साथ क्या कर सकते है तीन साल बाद उन्होंने एक सभा में प्रचार किया जिसमें एक ही दिन में 3000 लोगों ने विश्वास किया उन्होंने नीव रखी जिसके द्वारा 2000 साल बाद 20 लाग से अधिक लोग ईशु के नाम का अंगिकार करते हैं इस दृष्टान से हम क्या सीखते हैं नमबर एक, संभावना बहुत है उन्होंने कोई मचलिय नहीं पकड़ी थी लेकिन वहाँ पर बहुत सी मचलियां थी पकड़ने के लिए गलील के समुद्र में बहुत सी मात्रा में मचलियां थी जो समुद्र में भरी हुई थी यदि ये समुद्र जल ठोस होता तो यह एक एकड के बराबर था यदिपी जालों को साफ करना मच्छवारों के लिए महतवपून है तब भी प्राथमिक उद्देश है मचलियां पकड़ना चर्च का प्राथमिक कारिय मिशन है इशू कहते हैं गहरे में ले चलो और मच्छलियां पकड़ने के लिए अपने जाल को डालो बहुत से लोग हैं जिन्हें इशू के संदेश को सुनने की आवशकता है पत्रस का पहला जवाब नकारात्मक और निराशावादी था उसने नहीं सोचा था कि यह काम करेगा हमने सारी रात कठोर परिश्रम किया और कुछ नहीं पकड़ा किन्तु शायद बहुत देर के बाद वह कहते हैं लेकिन आपके कहने पर मैं जाल डालूंगा जो असंभव लगता था इश्रम ने उसे संभव किया जब उन्होंने जाल डाला तब उन्होंने इतनी सारी मचलियां पकड़ी कि जाल फटने लगे यहाँ अकेले नहीं किया जा सकता है परन्तु यहाँ केवल पार्टनर्शिप में कर सकते हैं इसलिए उन्होंने दूसरी नावों से अपने सहकर्मियों को बुलाया और उनसे सहायता मांगी और उन्होंने आकर दोनों नावों को इतना भर दिया कि वह डूबने लगी पार्टनर्शिप मिशन के लिए एक पूंजी है चर्च के बहारवालों के लिए जगडा प्रतिकूलता है पार्टनर्शिप और एकता बहुत आकरशक है पत्रस का पहला जवाब था अपनी आयोगिता को समझना प्रभू मुझसे दूर हो जाईए मैं एक पापी मनुशी हूँ उसी समय वह और दूसरी मचलियों के पकड़े जाने पर चकित हो चुके थे अवशी ही वे बहुत भैभीत हुए होंगे लेकिन इश्व ने कहा डरो मत अब से तुम मनुशीयों को पकड़ोगे उन्होंने देखा कि यह एक दर्शन था जिसके पीछे जा सकते हैं और वे नावों को किनारे पर ले आए और सब कुछ छोड़ कर उसके पीछे हो लिए परमेश्वर आपका धनिवाद कि आपने मुझे आपसे बात करने के लिए एक हाट लाइन दिया है मेरी सहायता कीजिए कि इशू की तरह आपके साथ अकेले में समय बिता सकों एकान स्थानों में जाकर प्रार्थना कर सकों और आपके वचन को सुन सकों पुराना नियम गिंती 15 का 1 से 16 के 35 तक परमेश्वर के साथ बाचीत को प्रार्थमिक्ता दीजिए जैसे ही आप पुराने नियम को पढ़ते हैं और विशेश रूप से आज के कुछ लेखांच तो यहाँ आपको थोड़ा हैरान कर देंगे यहाँ पर कोई सरल उत्तर या स्पष्टी करण नहीं है बहुत सी चीजें हैं जो समझने में कठिन है शायद यहाँ बहतर है कि उस पर ध्यान दिया जाए जिसे हम समझ सकते हैं परमेश्वर के साथ आपके संबंद और उनके साथ समय बिताने का महत्व इस लेखांच में सपष्ट है यहाँ कई बार देखा गया है कि परमेश्वर को हव्य भाता है पंदरा का साथ, दस, तेरा, चौबीस प्रायश्चित करने के लिए भेंट चड़ाने की आवशकता थी प्रायश्चित हमें परमेश्वर के साथ एक बनाता है इसके लिए शमा की आवशकता है पद 25, 26 और 28 यहाँ सब हमें इश्वर के बलिदान के लिए तयार कर रहा था जो की संपूर्ण शमा और प्रायश्चित को लाता है ताकि आपके पास परमेश्वर से बात करने के लिए होट लाइन हो इश्वर के लोगों ने सब्द को बहुत जादा महत्व दिया एक ऐसे दिन के रूप में जो परमेश्वर के साथ समय बिताने के लिए अलग रखा गया है शायद से सब्द के नियम अभी लागु नहीं होते हैं लेकिन विश्राम करने और परमेश्वर के साथ समय बिताने के लिए समय निकालने का अभियास अभी चला आ रहा है इस संबंद के महत्व के कारण बत्तमीजी या विद्रोह के द्वारा इसे पहुंचाने वाली किसी भी हानी को बहुत ही गंभीरता पूर्वक लिया जाता है। कि आप इस असाधरन सुविधा का लाब ले सकें और उनके साथ अकेले में समय बिता सकें। उनकी उपस्तिती में आनन मनाते हुए और उनके पास अपने निवेदनों को लाते हुए। परमेश्वर मेरी सहायता कीजिए ऐसा एक जीवन जीने के लिए जो आपको भाता है। मैं हर दिन आपके पास रह सकूँ और आपके साथ अकेले में समय बिता सकूँ। परमेश्वर में आनन मनाईए और वह आपके हृदय की इच्चाओं को पूरा करेंगे। बजन सहीता 37 का चार